सवाल आपके भविष्य का है मित्र। आज अगर आप ब्रह्मचर्य पालन नहीं करते, हार मान लेते हैं, छोड़ देते हैं इसे, तो एक साल बाद, दो साल बाद जो चेंजेस आपके भीतर आने चाहिए थे वो आपको नहीं मिलेंगे, आप उसे मिस कर देंगे। जिस वजह से आपने ब्रह्मचर्य की शुरुआत की, याद है वो? अगर आप 10 दिन बाद, 15 दिन बाद, 20 दिन बाद हार मान लेंगे तो आप जो चाह रहे हैं वो आपको कैसे मिलेगा? इससे पहले कि आप हार मान ले, ब्रह्मचर्य छोड़ दें, एक बार बस अपने लिए भाई इन चार बातों को अपनी जिंदगी में अपना कर देखें। हम आपको पूरी यकीन के साथ कहते हैं, प्रैक्टिकली अगर आप इन चार बातों को अपनी दिनचर्या में अपनाना शुरू कर देते हैं, आपका ब्रह्मचर्य नहीं टूटेगा। तीस दिन करके देखें, तीस दिन आप संपूर्ण ब्रह्मचर्य में रहेंगे। और इस साल के एंड में आप एक बात जरूर कहेंगे कि इस वीडियो को देखने के बाद और ब्रह्मचर्य में गलती नहीं हुई है। बस एक शर्त है, इतने दिन जैसे चलता रहा है, टूट रहा है ब्रह्मचर्य, आप नहीं कर पा रहे हैं, उस चीज को अगर बदलना है तो इन चार बातों को एकदम मन लगाकर सुने, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। सबसे पहला नियम, आपको अपनी दिनचर्या में ऐसी चीजों को अपने सामने रखना है जो आपको बार-बार अपने लक्ष्य के बारे में याद दिलाता रहे। चाहे तो कोई तस्वीर हो जो आपको मिशन के बारे में याद दिलाता रहे, चाहे आप खुद से कुछ लिख दें और उसे अपने तकिए के सामने रखें, जैसे सुबह आप उठे सबसे पहली नजर वहां पर जाए। आप खुद सोचकर देखें, कोई ऐसी चीज है, कोई ऐसा इंसान है जो तुरंत आपका ध्यान भटका सकता है, वो आपके सामने है और आपके लक्ष्य के लिए जो चीजें चाहिए वो बहुत दूर है, तो इससे दिक्कत आएगी। तो करना यह है कि जिस रूम में आप रहते हैं वहां पर अपने सामने में किताबें रखें। ऐसे लोगों को अपनी जिंदगी में आने दें जो आपको पुश करे, जो साथ-साथ मिलकर आगे की तरफ बढ़े। ब्रह्मचर्य पालन करेंगे, ये एक आइडिया है, बस एक विचार है, लेकिन ऐसे प्रैक्टिकली ये होगा। जल्दी से जल्दी ये काम कर लें, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते, एक दिन ब्रह्मचर्य पालन हो जाएगा, दो दिन हो जाएगा, लेकिन उसके बाद क्या? इच्छा रहेगी ब्रह्मचर्य पालन करने की, लेकिन डिस्ट्रैक्शंस इतने ज्यादा होंगे सामने कि ये पॉसिबल नहीं लगेगा। दूसरा नियम, हमेशा याद रखना, अपने लिए कभी भी कमजोर शब्द का प्रयोग नहीं करना है। यार फिर से ब्रह्मचर्य अगर टूट गया तो क्या होगा, रात्रि दोष हो गया तो क्या होगा, लोगों के इतने दिन पूरे हो गए हैं, मेरे से दस दिन भी नहीं होता। वो व्यक्ति कैसे ब्रह्मचर्य पालन करेगा जो खुद से ये कह रहा है नहीं होगा मेरे से। जब आप अपने लिए कमजोर शब्द का प्रयोग करते हैं, याद रखना, चाहे वो एक बार हो या दस बार हो, आपका ब्रेन जो एक्सपैंड करना चाहिए था वो सिकुड़ने लगता है, वो बहाने ढूंढता है और फिर देखना ये दिमाग कैसे खेलता है। इस महीने को अभी सात आठ दिन है तो एक काम करते हैं, अभी जो करना है कर लेते हैं, अगले महीने से शुरू करेंगे। लेकिन आपको पीछे नहीं जाना, आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना है। तो अपने लिए स्ट्रॉन्ग वर्ड्स इस्तेमाल करें, कहें कि मैं ब्रह्मचर्य का पालन कर सकता हूं, मुश्किल है लेकिन मैं करके दिखाऊंगा। तीसरा नियम, ब्रह्मचर्य पालन करते हुए रात्रि दोष हो जाए, अगर कभी बुरे सपने आ जाते हैं तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, इसको लेकर ज्यादा सोचना मत। स्वामी शिवानंद जी स्वयं कहते हैं कि आप इससे कुछ नहीं खोएंगे। अगर आप ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे हैं अच्छे से, तीन महीने अगर आप टिक जाते हैं तो फिर आप इसको लेकर कभी चिंता नहीं करेंगे। और चौथा नियम, ब्रह्मचर्य पालन करते हुए कुछ सपने हैं आपके जिनको आप पूरा करना चाहते हैं। आज अगर आप मेहनत कर लेते हैं तो दस साल बाद वाले इंसान पे, यानी जो आप होंगे, उस पर कोई प्रेशर नहीं आएगा। तो कहना है अपने आप से कि फ्यूचर वाले इंसान पे प्रेशर नहीं डालूंगा, आज वो सब कुछ करूंगा जिससे आने वाले समय में मुझे फायदा पहुंचे। दस साल बाद कोई नहीं चाहेगा ये कहना कि काश मैंने समय रहते ब्रह्मचर्य का पालन किया होता, काश मैंने अपने लक्ष्य पे ध्यान दिया होता। आज एक वादा करें मित्र, मैं अपना सब कुछ दूंगा, आज जितनी ताकत है लक्ष्य में लगा दूंगा, ताकि मेरे फ्यूचर वाले इंसान को फायदा पहुंचे। इसी तरह ब्रह्मचर्य का पालन करते रहे मित्र। हमने आपकी सुविधा के लिए बेस्ट ब्रह्मचर्य किताब का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप देख सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।